हेलो एवरीवन, ये वीडियो संस्कृत टेक्स्ट जो मैं कवर कर रहा था, एंशिएंट इंडियन टेक्स्ट, वो, वो उसी का ये पार्ट टू है। सो स्टार्ट करते हैं फिर वीडियो को। अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा है तो पहले जा कर के उस वीडियो को देखिए। उस वीडियो में मैंने सारे बेसिक टेक्स्ट को कवर किया है। अब यहाँ पे सिर्फ क्वेश्चंस करेंगे क्योंकि सारी चीज़ें लगभग मैंने कवर कर ली हैं और जो बचेंगे वो यहाँ पे देख लेंगे। सो देखिए, ये सीरियस का क्वेश्चन है। यहाँ पे आपको पूछा गया मणि मेकलाई पुस्तक के लेखक कौन है। सो दो जो एंशिएंट बुक्स हैं साउथ इंडिया तमिल किंगडम से रिलेटेड, वो दो बुक्स के नाम हैं। सबसे पहला है शिलापादिकरम और दूसरा है मणि मेखलाई। तो शिलापादिकरम लास्ट लेक्चर में भी हमने कवर किया था, जिसे जेवेल एंकलेट बोलते हैं। उसके लेखक के लेखक का नाम था, शिलापादिकरम के लेखक का इलांगो अडिगाल, राइट। और जो मणि मेखलाई बुक है इसे किसने लिखा है? सातनार ने। अब देखिए प्रोनाउंसिएशन थोड़ी अलग होगी, अगर आप तमिल में बोलेंगे तो फिर स्पेलिंग अलग हो, हो, हो जाएगी। सो ये आपको ध्यान में यहाँ पे ये रखना है कि जो मणि मेखलाई एपिक है उसे ग्रेन मर्चेंट सतनार ने लिखा है, मदुरई के ये थे, राइट। और ये जो मणि मेखलाई बुक है ये सीक्वल मानी जाती है किस बुक की? शिलापादिकरम की। ओके, सो ये दो इंपॉर्टेंट बुक्स है, ये आपको नाम ध्यान में रखना है। और उसके बाद एक दो बातें और, जैसे संगम पीरियड जो कि सिक्स सेंचुरी से ट्वेल्थ सेंचुरी तक चली थी, उसके बाद में जो नयनार डिवोटी थे, नयनार और अलवार, नयनार एंड अलवार, इन्होंने भी काफ़ी सारी तमिल लिटरेरी क्लासिक्स को लिखा है, जैसे कंबर मान्यम और पेरिया पुराणम, इस तरह के बुक्स हैं, राइट। तो ये अगर ये आपको क्लियरली विजिबल नहीं है ये वाली टेक्स्ट, तो आप पीडीएफ पे पढ़ सकते हैं, पीडीएफ आपको telegram channel पे मिल जाएगी। सो ये देखिए पूछा गया था मणि मेखलाई के लेखक कौन है, तो इसका आंसर है Sathanar, right, option B. Ilango Adigal नहीं, इलांगो अडिगाल के किस बुक के लेखक है? शिलापादिकरम। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको पूछा गया मुद्रा राक्षस के लेखक कौन है। तो लास्ट लेक्चर में हमने डिटेल में बात की थी कि मुद्रा राक्षस जो बुक है वो किसके द्वारा लिखा गया है? विशाखा दत्त के द्वारा। इसमें क्या डिस्कस किया गया मुद्रा राक्षस में बेसिकली कि किस तरह से चंद्रगुप्त मौर्य का एक्सेशन देखने को मिला, चंद्रगुप्त मौर्य का, और किस तरह से चाणक्य ने इनकी मदद की। सो इन बातों को लिखा गया, ठीक है। अब आपको ये नहीं समझ लेना कि मुद्रा राक्षस का मतलब कोई राक्षस से रिलेटेड स्टोरी है, ठीक है। तो इसका आंसर फिर क्या बना? Option C. क्वेश्चन को देखिए, ये भी यूपीएससी सिविल सर्विसेज का पूछा हुआ काफ़ी पुराना क्वेश्चन है। इसमें आपको पूछा गया था कि जो मुद्रा राक्षस एंशिएंट इंडियन प्ले है विशाखा दत्त की, उसका सब्जेक्ट क्या है, उसकी थीम क्या है। पहला ऑप्शन दिया गया था कि आर्यन ट्राइबल के पावर स्ट्रगल से रिलेटेड है। दूसरा बोला गया था कि एक आर्यन प्रिंस और ट्राइबल वुमेन की लव स्टोरी है। तीसरा बोला गया था ये कॉन्फ्लिक्ट है between gods and demon of ancient Hindu lord. और लास्ट में ये दिया गया था चंद्रगुप्त मौर्य ने किस तरह से अपने एसेंट को यानी किस तरह से गद्दी को हासिल किया, वो ऑप्शन दिया गया था। तो इसका अभी मैंने आपको डिटेल में ये बता दिया कि किस तरह से जो एक्सेशन हुआ उन बातों को मुद्रा राक्षस में लिखा गया। इसके लेखक कौन है? विशाखा दत्त। विशाखा दत्त ने एक्चुअली दो इंपॉर्टेंट टेक्स्ट लिखी हैं। पहली तो मुद्रा राक्षस हो ही गई, और दूसरी देवी चंद्रगुप्तम। क्यों? क्योंकि ये भी चंद्रगुप्त मौर्य से रिलेटेड है, इसलिए। तो ये दो बुक्स आपको नोट कर लेने हैं, ये आगे भी रिपीट होंगे। अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे इस टॉपिक से बार बार क्वेश्चन पूछे गए हैं। देखिए वेस्ट बंगाल पीएससी में भी पूछा गया। यहाँ पे आपको पूछा गया है कि जो नंद वंश का डिक्लाइन हुआ, नंद वंश का पतन हुआ, उसकी स्टोरी को कौटिल्या और चंद्रगुप्त मौर्य ने किस तरह से गद्दी को हासिल किया नंद वंश को गिरा करके, वो किस बुक में रिलेटेड है। तो ये अभी मैंने आपको बता दिया किस बुक में बताइए, मुद्रा राक्षस। ठीक है, देवी चंद्रगुप्त भी ऑप्शन में, बट वो आंसर नहीं होगा, मुद्रा राक्षस होगा। बेसिकली मुद्रा राक्षस की थीम ही यही है कि जिस तरह किस तरह से कौटिल्य और चंद्रगुप्त मौर्य ने गद्दी को हासिल किया। सो एम पी पी एस सी वाले क्वेश्चन का आंसर क्या बना? मुद्रा राक्षस के ऑथर कौन है? Vishakha Dutt, option C. Next question देखिए झारखंड पीएससी का है। यहाँ पे आपसे ये पूछा गया the collection of the writing of the Shaivite saints is considered as fifth Veda, यानी जो शैव सेंट्स ने जो बुक लिखी है उसे फिफ्थ वेदा के रूप में माना जाता है। इन कलेक्शंस को क्या नाम दिया गया है? तो ना ही ये शिलापादिक्रम है, ना ही मणिमेखलाई है, क्योंकि ये दोनों बुक्स तो ऑथर्स जो है वो सेवाइट सेंट्स नहीं थे, राइट। और उसके बाद तोला पेकियम की बात की गई है, नहीं तो इसका आंसर है तिरुमुराई। अब देखिए इसका जो सोर्स है इस क्वेश्चन का, इसमें डायरेक्टली मेंशन नहीं है, तो फिर मैंने क्या किया, इसके बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को इकट्ठा कर लिया है ताकि आगे इन फ्यूचर इस टॉपिक से क्वेश्चन बने तो फिर वो आप आसानी से कर लें। देखिए जो बाकी के बुक्स होते हैं रेफरेंस बुक्स, उनमें ये बातें दी हुई हैं, बट फिर वही बात होती है ना कि आप कितने बुक्स को कवर करोगे एक साथ, तो एक दो पॉइंट अगर एक्स्ट्रा आ जाते हैं तो वो सभी के लिए डिफिकल्ट होते हैं। तो इन बुक्स, इन टॉपिक्स को आप स्पेशली नोट डाउन कर लिया करो ताकि अगर इन फ्यूचर फिर दोबारा इसी टॉपिक से क्वेश्चन है तो आप आसानी से कर पाओ। देखिए तिरुमुराई जो बुक है वो ट्वेल्थ वॉल्यूम की काफ़ी लंबी कॉम्पेंडियम मानी जाती है और ये सिक्स सेंचुरी से अलेवेंथ सेंचुरी तक सेवाइट किंग्स ने तमिल लैंग्वेज में लिखा। अब कंपोज किया गया सिक्सटी थ्री नयनार सेंट्स के द्वारा और बाद में ये बोला गया है later the poet Sekkizhar compose the Periya Puranam, जो कि एक हेगियोग्राफी है नयनार की, जिन्हें फिफ्थ वेदा के रूप में कंसिडर किया जाता है, और and eventually incorporated into the Thirumurai, और बाद में ये फाइनली इनकॉर्पोरेट कर दी गई तिरुमुराई के अंदर। सो फिर इस वाले क्वेश्चन का आंसर क्या बना? Option A. इस क्वेश्चन के बाकी दो ऑप्शंस जो है वो मैंने ऑलरेडी कवर कर लिया है, शिलापादिक्रम और मणिमेखलाई, और इंपॉर्टेंट बात भी मैंने आपको इससे रिलेटेड बता दिया है कि किस तरह से शिलापादिक्रम का जो सीक्वल है वो मणिमेखलाई है। आप इन जो ऑथर के नाम है वो आप खुद से सोचते चलिए और या फिर आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, इससे आपकी जो लर्निंग कैपेसिटी है वो बढ़ेगी। ये वाला जो ऑप्शन है ये मैंने कवर नहीं किया है, तोलापाकियम, तो ये काफ़ी पुरानी even seventh century B C E की बुक है, काफ़ी ज़्यादा पुरानी है ये, और इस ये इस बुक को और भी ज़्यादा खास बना देती है। इसके ऑथर तोलका पियार इनका नाम था और इन्होंने जो बुक लिखी वो तोलका पियम है। अब ये क्या है, ये मोस्ट एंशियंट तमिल ग्रामर की बुक मानी जाती है, राइट, और ये तमिल लिटरेचर को और भी ज़्यादा महान बना देती है और ओल्डेस्ट बना देती है, ठीक है, ये one of the oldest language मानी जाती है।
अब आइए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। देखिए ये भी क्वेश्चन किसी एग्जाम का ही पूछा हुआ है, बीपीएससी का आई थिंक। देखिए आपको ये बोला गया which of the following pair is not correct. Dandi Dash Kumar Charitram, Vishnu Sharma Panchatantra, Aryabhata Brihat Samhita और बृहत, और अगला है फिर भास स्वप्नवासवदत्ता। तो विष्णु शर्मा ने पंचतंत्र लिखा, बिल्कुल सही है। दंडी जो किताब है वो दस कुमार चरित्रम के द्वारा लिखी, लिखी गई जो किताब है वो दंडी उसके ऑथर है। उसके बाद बोला गया आर्यभट्ट बृहत संहिता, नहीं बृहत संहिता जो है वो वराह मिहिर के द्वारा लिखी गई है। अब देखिए ये मैंने क्यों नहीं कवर किया लास्ट वीडियो में, क्योंकि जो आपके एंशियंट स्कॉलर्स थे, संस्कृत स्कॉलर और ख़ास करके साइंटिस्ट भी आप इन्हें कह सकते हो, तो इसकी मैं अलग से वीडियो लेकर के आऊँगा और वहाँ पे ये सारी चीज़ें कवर करूँगा। तो बृहद संहिता मैंने आपको बता दिया, आर्यभट्ट नहीं है, वराह मिहिर है। आपको ये बताना है कि आर्यभट्ट ने कौन कौन सी किताबें लिखी है, राइट, वराह मिहिर। सो ये गलत बन जाता, बाकी के सही है। तो पंचतंत्र आपको हर हाल में ध्यान रखना है। अब मैं आपको एक क्वेश्चन देता हूँ, हितोपदेश बुक किसने लिखी है? जरूर आंसर करिए, इससे आप ही की लर्निंग कैपेसिटी बढ़ेगी और आपको फिर याद रखने में चीज़ें आसानी होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन करिए, लीलावती जो बुक है भास्कर सेकंड की, काफ़ी फेमस मैथमेटिशियन माने जाते हैं, ये बुक किससे रिलेटेड है? तो ऑफकोर्स ये मैथमेटिक्स की बुक है। अगर आप भास्कर सेकंड के बारे में नहीं जानते हैं तो ज़रूर जानिए और इनके बारे जितना हो सके आप डिटेल में पढ़िए। भास्कराचार्य सेकंड इनका पूरा नाम माना जाता है और इन्होंने जो बुक लिखी है वो लीलावती है। अब लीलावती में इन्होंने काफ़ी इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज को डिस्कस किया है और ये काफ़ी पुरानी बुक है, तो इस बेसिस से ये काफ़ी खास हो जाती है। और जैसे उन्होंने खास करके ज्योमेट्री के अंदर बहुत सारे फॉर्मूला जो आज भी आप देखेंगे तो काफ़ी यूनिक लगेगा। जैसे अगर मैं आपको बताऊं, इवन और भी जो हमारे एंशिएंट राइटर है, जैसे पाइथागोरस थ्योरम हम लोग जो पढ़ते हैं वो असल में बोधायन प्रमेय, बोधायन प्रमेय मानी जाती है। बोधायन के द्वारा ये काफ़ी पहले, पाइथागोरस से भी काफ़ी पहले लिख दी गई थी, बट इसे रिकॉग्नाइज नहीं किया गया। तो इसकी भी मैं अलग से वीडियो लाऊंगा, वहाँ पे काफ़ी डिटेल से मैं आपको ये चीज़ें बताऊँगा, यहाँ सिर्फ टेक्स्ट में सीमित रखते हैं। तो लीलावती जो बुक है वो मैथमेटिशियन वाली हो गई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रबंध चिंतामणि के लेखक कौन है? अब देखिए कुछ ऐसे बुक है ना जो जनरली कवर नहीं किए गए एनसीईआरटी के द्वारा, बट वो भी इंपॉर्टेंट बन जाते हैं, तो इसलिए PYQs की एनालिसिस सबसे ज़रूरी होती है। सो बताइए इसका आंसर फिर क्या है? सो ये क्वेश्चन अपने आप में बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है। इसका आंसर है मेरुतुंग। ठीक है, ये नाम मैंने भी पहली बार सुना था, मेरुतुंग। बाकी के तीनों नाम तो फिर भी कॉमन है, मिल जाते हैं। जैसे संध्याकर नंदी ने क्या लिखा, रामचरितम। इसे नोट कर लीजिए, ये भी दो से तीन बार पूछा गया है, रामचरितम। देखिए रामचरितमानस अलग पुस्तक है, रामचरितम जो बुक है वो ट्वेल्थ सेंचुरी के आसपास लिखी गई है, बट रामचरितमानस जो है वो फिफ्टीन सेंचुरी के आसपास अकबर के टाइम पीरियड में आ, किसके द्वारा लिखी गई है बताइए, किनके द्वारा? यस, तुलसीदास जी के द्वारा। तुलसीदास ने रचना की है रामचरितमानस की।
लेकिन यहाँ पे आपको जो मैं आपको बता रहा था, एक्सप्लेन कर रहा था कि संध्याकर नंदी ने रामचरितम लिखी है, ये ट्वेल्थ सेंचुरी बुक है। ये आप ध्यान से रख लीजिए क्योंकि ये चीज़ें फिर कंफ्यूज करेंगे आगे चल के। लेकिन रामचरितमानस की रचना फिर किसने की? तुलसीदास जी ने। इनका टाइम पीरियड क्या है संध्याकर नंदी का? ट्वेल्थ सेंचुरी एडी या सी। और फिफ्टीन सेंचुरी में आपके लगभग अकबर के टाइम पीरियड में किसने लिखा रामचरितमानस? बताइए। मैं बार बार इसलिए रिपीट कर रहा हूँ ताकि ये चीज़ आपको अच्छे से समझ में आ जाए। रामचरितमानस जो है वो हमारे तुलसीदास जी के द्वारा लिखा गया। अब नेक्स्ट देखिए भवभूति। भवभूति तो देखिए बार बार रिपीट हो रहा है और यूपीएससी में भी आया हुआ ये क्वेश्चन है। सो भवभूति ने कौन सी बुक लिखी है? सो भवभूति की जो सबसे फेमस बुक है वो है मालती माधव। मालती माधव, ये आपको हर हाल में याद रखनी है, मालती माधव। और भी इनके द्वारा और भी दो इंपॉर्टेंट बुक्स लिखी गई है। आ, उनके नाम है उत्तर रामचरितम, मालती माधव तो मैंने आपको बता ही दिया, और महावीर, महावीर चरित्र। इसे भी आप नोट कर लीजिए क्योंकि दिल्ली कांस्टेबल में ये पूछा गया है ट्वेंटी ट्वेंटी में पूछा गया था कि आ, कौन सा, कौन सी जो बुक है वो भवभूति के द्वारा नहीं लिखी गई है। और पहला ऑप्शन था उत्तर रामचरितम, दूसरा मालती माधव, तीसरा रामचरितम और चौथा था महावीर चरित। तो मैंने आपको बता दिया रामचरितम किसने लिखी है, संध्याकर नंदी जी ने, राइट। लेकिन यहाँ पे बाकी के जो तीन ऑप्शंस थे वो सही थे, उत्तर रामचरितम, मालती माधव और महावीर चरित, ये तीनों किताबें इनके द्वारा लिखी गई है भवभूति के द्वारा, ठीक है। वैसे इस क्वेश्चन का आंसर क्या था? मेरुतुंग। मेरुतुंग ने जो बुक लिखी है उस बुक का नाम क्या है? प्रबंध चिंतामणि, राइट। और बाकी के ऑप्शन मैंने कवर कर लिए। नए नई चंद्र सूरी के बारे देख लेते हैं, इन्होंने कौन सी बुक लिखी है। टाइम पीरियड अगर आपको पता होगा तो काफ़ी सारे ऑप्शंस आप ऐसे भी एलिमिनेट कर लेंगे। जैसे भवभूति जो है वो आपके एट्थ सेंचुरी के स्कॉलर थे, लेकिन नए चंद सूरी ये थर्टीन सेंचुरी के स्कॉलर थे, और इसलिए मैंने इस, इस इसके बारे ज़्यादा क्वेश्चंस भी कवर नहीं किए क्योंकि, क्योंकि वो मेडिवल और जो मॉडर्न वाली बुक्स है उसमें कवर करेंगे, राइट। तो फिर यहाँ पे आंसर तो मैंने आपको बता ही दिया। और नए चंद्र सूरी जो, जो बुक लिखी है इन्होंने, उस बुक का नाम है हम्मीर महाकाव्य। किसने लिखी? नए चंद्र सूरी ने। कब? थर्टीन सेंचुरी में। नेक्स्ट क्वेश्चन करिए, who wrote Periplus of the Erythraean Sea. आइए पहले जो आपके विदेशी स्कॉलर हैं उन्होंने भारत के रिलेटेड कौन कौन सी बुक्स लिखी हैं उन्हें पहले कवर करते हैं। भारत के बारे में लिखा है, जैसे सबसे पहले Periplus of the Erythraean Sea, इसके जो राइटर है वो अज्ञात है। पहली बात तो यही आपको ध्यान में रखनी है, क्या कि Periplus of the Erythraean Sea जो है वो काफ़ी फेमस बुक मानी जाती है क्योंकि काफ़ी पुरानी है और ये खास करके बताती है कि किस तरह से भारतीयों का रोमन के साथ व्यापार होता था लाल सागर, पर्सियन गल्फ और भारतीय इंडियन ओशन के थ्रू, राइट। और बहुत सारे इंडियन पोर्ट्स का भी मेंशन किया जाता है।
बट इनके राइटर के बारे में हमें नहीं पता है। नेक्स्ट देखिए, टॉलमी ने Geography लिखी, ये ग्रीक भाषा में लिखी गई है और काफ़ी पुरानी बुक ये भी मानी जाती है और इसमें बहुत सारे भारत के पोर्ट्स का उल्लेख देखने को मिलता है। प्लिनी ने लिखी है नेचुरलिया हिस्टोरिया और ये फर्स्ट सेंचुरी एडी में लेटिन की बुक मानी जाती है, जो भारत और इटली के मध्य किस तरह से व्यापार चलते थे उसे दर्शाती है। कर लेते हैं। बीपीएससी का क्वेश्चन है, पूछा गया Periplus of the Erythraean Sea किसने लिखा? तो अभी मैंने आपको बताया इसके लेखक अज्ञात है, इनके बारे में नहीं पता है, इसलिए इसका आंसर बन जाता है नन ऑफ the above. देखिए अब ऐसा नहीं होगा हमेशा ए बी सी और डी में ही आंसर होगा, ठीक है, इसके लेखक के बारे में नहीं पता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Periplus of the Erythraean Sea किनके द्वारा, कौन सी भाषा की बुक है? तो मैंने आपको अभी ये बताया फ्रेंच, जर्मन, इंग्लिश नहीं, ग्रीक भाषा की बुक है, ठीक है, काफ़ी एंशिएंट बुक है और ग्रीक राइटर्स ने, किसी ग्रीक राइटर ने इसे लिखा था, बट उसके लेखक क्योंकि बहुत पुरानी बुक है तो वो अभी अज्ञात है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये जो क्वेश्चन है लास्ट के लेक्चर में मैंने आपको बताया था, अगर आपको याद हो तो, अगर नहीं याद है तो फिर से आप उसे चेक करिए उस वीडियो को। आर्य देव के बारे में बताया था कि ये एक बुद्धिस्ट स्कॉलर थे और यही स्टेटमेंट यहाँ पे गलत था, बाकी दोनों सही थे, राइट। दिग्नाग ये तो खैर अदर रेफरेंस बुक में भी कवर था, बट आर्य देव वाली बात कवर नहीं थी। नाथ मुनि वैष्णव स्कॉलर, ये दोनों सही थे, फर्स्ट वाली बात गलत थी। सो, इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। मैं चाहता हूँ कि चीज़ें सारी कंप्रिहेंसिवली कवर हो जाए। सो एंड तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इसकी जल्दी पार्ट थ्री भी आएगी और ये काफ़ी लंबा टॉपिक है और काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हर एग्जाम्स में, इवन सिविल सर्विसेज में हर साल इस टॉपिक से क्वेश्चन आ रहे हैं। तो ट्वेंटी ट्वेंटी वन वाला तो मैंने आपको दिखाई दिया, ट्वेंटी ट्वेंटी और ट्वेंटी ट्वेंटी टू के भी क्वेश्चन मैं डिस्कस करूँगा नेक्स्ट पार्ट में। So thank you so.